देखिए कि सऊदी अरब के मक्का में गर्मी के कारण 12 जून से 19 जून के बीच यानी केवल एक हफ्ते में 577 हज यात्रियों की मौत हो गई। सऊदी सरकार ने कहा है कि ज्यादातर मौतें हीट स्ट्रोक या गर्मी की वजह से बीमार पड़ने के चलते हुई हैं।
दोस्तों, हज का महीना चल रहा है और ये गर्मी जो है ना, न जाने कितना परेशान कर दिया है इस साल 2024 में। makamadinah में इतना गर्मी पड़ रहा है जिसके कारण वहाँ हाजी लोग जो हज करने के लिए गए थे, न जाने कितने की मौत हो गई है। लगातार टेम्परेचर वहाँ बढ़ता ही जा रहा है। सुबह 8 बजे से जो गर्मी पड़ना चालू होता है, लगभग 12 बजे तक टेम्परेचर इतना हाई हो जाता है, तो गर्मी के कारण न जाने कितने हाजियों की मौत हो गई है। आपके स्क्रीन पे ये वीडियो चला रहा हूँ, आप लोग जरूर वीडियो में बने रहेंगे और जरूर देखेंगे ये वीडियो को लास्ट तक।
देखिए कि सऊदी अरब के मक्का में गर्मी के कारण 12 जून से 19 जून के बीच यानी केवल एक हफ्ते में 577 हज यात्रियों की मौत हो गई। पिछले साल यह आंकड़ा 240 था। 17 जून को मक्का की ग्रैंड मस्जिद में तापमान इक्यावन दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस यानी लगभग बावन डिग्री रिकॉर्ड किया गया था। ब्रिटिश अखबार द गार्डियन की रिपोर्ट के मुताबिक मरने वालों में 323 नागरिक मिस्र के हैं और 60 जॉर्डन के। इसके अलावा ईरान, इंडोनेशिया और सेनेगल के हज यात्रियों की भी मौत हुई है। अभी तक ये नहीं पता कि इनमें भारतीय कितने और हैं भी या नहीं। सऊदी सरकार ने कहा है कि ज्यादातर मौतें हीट स्ट्रोक या गर्मी की वजह से बीमार पड़ने के चलते हुई हैं। इसके अलावा बहुत सारे हज यात्रियों का कुछ पता नहीं चल पा रहा है। मिस्र के विदेश मंत्री ने कहा कि वो सऊदी अधिकारियों के साथ मिलकर लापता लोगों को खोजने के लिए ऑपरेशन चला रहे हैं। इतना ही नहीं, सऊदी अरब सरकार के मुताबिक गर्मी की वजह से बीमार हुए करीब 2000 हज यात्रियों का इलाज किया जा रहा है। सऊदी ने सभी यात्रियों को छाते का इस्तेमाल करने की सलाह दी थी। इसके अलावा उन्हें लगातार पानी पीने और धूप से बचने के लिए भी कहा था। लेकिन ज्यादातर हाजी मानते हैं कि मुश्किलों में किए गए हज का पुण्य ज्यादा मिलता है, इसलिए वो आराम पहुंचाने वाली चीजों से परहेज करते हैं। लेकिन अब ये जिंदगी के लिए ही महंगा साबित हो रहा है। देखिए कि माउंट अराफात की इबादत के साथ hajjyatra की ज्यादातर रस्में दिन में ही की जाती हैं और इसके लिए हज यात्रियों को लंबे समय तक बाहर धूप में रहना पड़ता है। वहां से लौटने वाले बताते हैं कि मक्का में सुबह 8 बजे से ही भारी गर्मी पड़ने लगती है और 12 बजते बजते तापमान 50 डिग्री के आसपास पहुंच जाता है। बहुत बड़ी संख्या में हज पर गए लोगों को बीमारी की हालत में सड़क के किनारे बैठे देखा जा सकता था। हज के रास्तों पर लगातार एम्बुलेंस दौड़ रहे थे। सऊदी सरकार ने शानदार इंतजाम किए। हज को अच्छे तरीके से संपन्न कराना और हाजियों को हर मुमकिन सुविधा पहुंचाना सऊदी अरब के शाही परिवार के लिए सम्मान की बात मानी जाती है। सऊदी बादशाह को दो पवित्र मस्जिदों का संरक्षक भी कहा जाता है।
लेकिन जितनी गर्मी पड़ रही है और जिस तादाद में लोग हज के लिए पहुंच गए, उसे देखते हुए इंतजाम कम पड़ गए। अक्सर तापमान इक्यावन डिग्री सेल्सियस के पार चला जाता है। सऊदी अरब के अधिकारियों के मुताबिक मक्का में जलवायु परिवर्तन का गहरा असर हो रहा है। यहां हर 10 साल में औसत तापमान 0.4 डिग्री सेल्सियस बढ़ रहा है, मतलब ढाई साल में औसत तापमान एक डिग्री बढ़ जाता है। इसे ऐसे समझिए कि केवल 20 साल पहले मक्का का औसत तापमान 45 डिग्री हुआ करता था, आज ये 50 डिग्री है। इस साल करीब 18 लाख हज यात्री हज के लिए पहुंचे थे। इनमें से 16 लाख लोग दूसरे देशों के हैं। मुश्किल इसलिए भी ज्यादा है कि बहुत बड़ी संख्या में लोग बिना वीजा के भी हज के लिए पहुंच जाते हैं। पैसों की कमी की वजह से इस तरह के यात्री गैर कानूनी रास्तों के जरिए मक्का पहुंच जाते हैं। न्यूज एजेंसी एएफपी ने सऊदी अधिकारियों के हवाले से लिखा है कि मरने वालों में मिस्र के यात्रियों की तादाद इसलिए ज्यादा है क्योंकि इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने हज के लिए रजिस्टर ही नहीं कराया था, उनके लिए बंदोबस्त ही नहीं किए गए थे। haj yatra की शुरुआत में सऊदी ने बिना रजिस्ट्रेशन वाले हजारों यात्रियों को मक्का से लौटा दिया था। अब आइए जरा समझते हैं कि हज होता क्या है और यह मुसलमानों के लिए इतना अहम क्यों माना जाता है। तो इस्लाम में पांच फर्ज में से एक फर्ज हज है। कहते हैं हर मुसलमान को जिंदगी में कम से कम एक बार इस फर्ज को निभाना होता है। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक साल 628 में पैगंबर मोहम्मद ने अपने 1400 शिष्यों के साथ एक यात्रा शुरू की थी। यह इस्लाम की पहली तीर्थ यात्रा बनी और इसी यात्रा में पैगंबर इब्राहिम की धार्मिक परंपरा को फिर से स्थापित किया गया। इसी को हज कहा जाता है। हर साल दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से मुसलमान हज के लिए सऊदी अरब के मक्का पहुंचते हैं। इसमें पांच दिन लगते हैं और ये ईद उल अजहा या बकरीद के साथ पूरी होती है। सऊदी अरब हर देश के लिए हज यात्रियों का कोटा तैयार करता है, उसी के हिसाब से तैयारी की जाती है। इनमें इंडोनेशिया का कोटा सबसे ज्यादा है। इसके बाद पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, नाइजीरिया का नंबर आता है। इसके अलावा ईरान, तुर्की, मिस्र, इथोपिया समेत कई देशों से हज यात्री सऊदी पहुंचते हैं। हज यात्री पहले सऊदी अरब के जिद्दा शहर पहुंचते हैं, वहां से वो बस के जरिए मक्का शहर जाते हैं। देखिए, हज के पांच चरण होते हैं। पहला होता है एहराम। यह पहनावे और उसकी शुद्धता से संबंधित है। हज पर जाने वाले सभी यात्री यात्रा के पहले दिन से ही एक खास तरह का कपड़ा पहनते हैं जिसे एहराम कहा जाता है। इसे सिला नहीं जाता, यह सफेद रंग का एक कपड़ा होता है। लेकिन हज पर जाने वाली महिलाओं को एहराम पहनने की जरूरत नहीं होती। हज का दूसरा चरण होता है उमरा।
मक्का पहुंचकर जायरीन सबसे पहले उमरा करते हैं। उमरा साल में कभी भी किया जा सकता है, हज के दौरान ही इसे करना जरूरी नहीं है, लेकिन ज्यादातर यात्री हज के दौरान ही उमरा करते हैं, पैसे बचते हैं। लेकिन हज कभी भी नहीं किया जा सकता, इसका समय तय है। हज का तीसरा चरण है मीना और अराफात का मैदान। देखिए, हज की शुरुआत इस्लामिक महीने जिलहिज्र की 8वीं तारीख से होती है।
दोस्त
इसी दिन हाजी मक्का से 12 किलोमीटर दूर मीना शहर जाते हैं। इसके अगले दिन वो अराफात के मैदान पहुंचते हैं। यहाँ खड़े होकर हाजी अल्लाह को याद करते हैं। शाम को वो मुजदलफा शहर जाते हैं और 10 तारीख की सुबह जायरीन वापस मीना शहर लौट जाते हैं। चौथा चरण है जमारात। आपने खूब सुना होगा इसके बारे में। मीना लौटने के बाद सभी हज यात्री एक खास जगह पर जाकर शैतान को पत्थर मारते हैं। यह hajjyatra का एक सांकेतिक हिस्सा है, इसे जमारात कहा जाता है। इसके बाद बकरे या भेड़ की कुर्बानी दी जाती है। इसके बाद आता है ईद उल अजहा, जिसे भारत में बकरीद भी कहते हैं। hajjyatra के अंत में यात्री मीना से मक्का वापस लौटते हैं और काबा के 7 चक्कर लगाते हैं। इसे तवाफ कहा जाता है। इसी दिन पूरी दुनिया में बकरीद मनाई जाती है। इस्लामिक महीने की 12 तारीख को आखिरी बार तवाफ और दुआ करने के बाद हज की यात्रा पूरी हो जाती है। ये है हज की पूरी प्रक्रिया और इसी प्रक्रिया को पूरा करने चले 577 हज यात्रियों की जान चली गई। हम इसकी वजहों में नहीं जाते, लेकिन इस पर तो बात होनी चाहिए कि इतनी भारी गर्मी के बावजूद 52 डिग्री सेल्सियस तापमान में हज का पुण्य कमाने गए लोगों की मौतें क्या टाली नहीं जा सकती थी? और अगर टाली जा सकती थी तो कैसे? इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आप
दोस्तों देखा आपने, ये फिलहाल का ही रिपोर्ट है। तो दोस्तों कहने का मतलब यही है कि जिन हाजियों की वहाँ मौत हुई है गर्मी की वजह से या फिर जो भी हो, अल्लाह ने उन्हें अपने पास बुला लिया। यानी लोग चाहते हैं कि वहाँ मक्का में मेरी मौत हो, ऐसा कितना लोग चाहते हैं कि उस जगह में मेरी मौत हो जाए। लेकिन दोस्तों कुछ भी कहे, अल्लाह ने जिन हाजियों को अपने पास बुला लिया है, शायद तो मुझे यकीन है कि उनकी मगफिरत जरूर हो गई होगी दोस्तों, और अल्लाह ताला उनकी मगफिरत जरूर करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, आप लोग इनके लिए दुआएं करें और अल्लाह उनको जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों वीडियो देखने के लिए।